सभी को नमस्कार। आज हम पतझड़ में टूटी पत्तियाँ और दूसरा पाठ करेंगे झेन की देन। तो इसे लिखा है रविंद्र केलकर जी ने। इसमें वह बताते हैं कि शुद्ध सोना अलग है और गिन्नी का सोना अलग है। गिन्नी के सोने में थोड़ा सा तांबा मिला दिया जाता है, इसलिए वह ज़्यादा चमकता है और सोने से भी ज़्यादा मजबूत वह हो जाता है और इसीलिए औरतें अक्सर इसी सोने के गहने बनवा लेती हैं क्योंकि वह मजबूत होता है। लेकिन मिक्स तो मिक्स है, तो गिन्नी का सोना अलग होता है और शुद्ध सोना अलग होता है। इसी बात की तुलना गांधी जी के आदर्शों से यहाँ पर की गई है। गांधी जी कभी आदर्शों को व्यवहारिकता के स्तर पर उतरने नहीं देते थे, यानी कि उनके आदर्श अलग होते थे लेकिन वो व्यवहारिक नहीं होते थे। वे सोने में तांबा नहीं बल्कि तांबे में सोना मिला करके उसकी कीमत बढ़ाया करते थे, इसलिए सोना ही हमेशा आगे रहता था। उसके बाद लेखक क्या कहता है, देखो व्यवहारवादी लोग हमेशा सजग रहते हैं, यानी उन्हें पता रहता है कि वो क्या व्यवहार कर रहे हैं। वो हर काम अपना लाभ और हानि लगा करके करा करते हैं और हमेशा हिसाब लगा कर ही कदम बढ़ाते हैं कि इस कार्य को करने से उन्हें लाभ होगा या हानि होगा। और अक्सर वे लोग जीवन में सफल भी हो जाते हैं, अन्य लोगों से आगे भी चले जाते हैं। यही हमारे जो समाज है उसको व्यवहारवादी लोग गिराया करते हैं। तो व्यवहारवादी लोग हमारे समाज को गिराया करते हैं क्योंकि वो हर काम हिसाब लगा करके करते हैं। यहाँ पर यही बताया गया है कि गिन्नी का सोना कैसा होता है और शुद्ध सोना कैसा होता है। गिन्नी का सोना होता है मिलावटी, जिसमें तांबा मिला दिया जाता है, और शुद्ध सोना जो होता है वह अक्सर शुद्ध ही होता है, लेकिन उसके गहने नहीं बनाए जा सकते। तो उसी तरह से दो तरह के लोगों में अंतर बनाने बताने की कोशिश यहाँ पर लेखक ने की है। जो मिलावटी लोग होते हैं यानी व्यवहारवादी लोग होते हैं, वह असाधारण प्रकार के जो लोग होते हैं जैसे गांधी जी थे, लेकिन वो शुद्धता से काम किया करते थे जिस प्रकार से शुद्ध सोना होता है। ये हमारा था गिन्नी का सोना। और दूसरा हमारा चैप्टर आता है झेन की देन। इसमें एक मित्र की कहानी बताई है। जापान में मैंने अपने एक मित्र से पूछा यहाँ के लोगों को कौन सी बीमारियाँ अधिक होती हैं। उन्होंने कहा कि यहाँ के ज़्यादातर लोग मनोरोग से पीड़ित हैं, यानी कि उन्हें मानसिक बीमारी है। कारण क्या है यह कहने पर उसने बताया कि हमारे जीवन की रफ्तार बढ़ गई है। आजकल हम अमेरिका से प्रतिस्पर्धा करने लगते हैं और जब हम अपने दिमाग को बहुत ज़्यादा काम में लेते हैं तो इसकी स्पीड इंजन से तेज़ दौड़ने लगती है और यही कारण है कि एक दिन तनाव से पूरा इंजन टूट जाता है। इसी कारण से हमारे मानसिक रोग आजकल बढ़ गए हैं। फिर वह एक दिन उसको टी सेरेमनी में लेकर के जाते हैं, लेखक को टी सेरेमनी में लेकर के जाते हैं। यह चाय पीने की एक विधि है और इस विधि को जापान में चा नो यू कहते हैं। यहाँ पर देखो ये शब्द जो है उसके लिए प्रयोग में लाया गया है, आप ध्यान में रख लेना। तो वह जो टी सेरेमनी जहाँ पर होती है वह एक छः मंजिली इमारत थी। उसमें चटाई पर एक ज़मीन जो थी वहाँ पर सुंदर पर्णकुटी थी, यानी पत्तों से बनाई हुई झोंपड़ी बना रखी थी। बाहर बेढ़ब सा एक मिट्टी का बर्तन था और उसमें पानी भरा था। हमने अपने हाथ पांव धोए, तौलिए से पूछे और अंदर गए। अंदर चाइनीज चाजीन बैठा था, चाजीन बैठा था, हमें देखकर खड़ा हो गया। उसने हमें प्रणाम किया। दो झो यानी आइए तशरीफ लाइए, उसने हमें ये कहा। आगे क्या कहता है देखना, ये देखो चित्र में दिखा रखा है किस तरह से वो चाय पीने के लिए जाते हैं। फिर वह कहता है कि चाय तैयार है। उसने चाय को प्यालों में भरा, फिर वे प्याले हमारे सामने रख दिए और हम वहाँ तीन ही मित्र थे। वो तीन मित्र थे। करीब डेढ़ घंटे तक चुस्कियों का यह सिलसिला चलता रहा, चलता रहा, यानी लगभग डेढ़ घंटे तक वे लोग चाय पीते रहे। और दस पंद्रह मिनट तो वह उलझन में लगा, उसको उलझन हुई कि यार ये क्या चल रहा है। दिमाग की रफ्तार धीरे धीरे धीमी पड़ती जा रही थी, यानी कि उसके दिमाग ने अब सोचना बंद कर दिया था। यहाँ तक कि सन्नाटा भी मुझे सुनाई देने लग गया। अब उसको सन्नाटा भी सुनाई देने लग गया। अक्सर हम या तो अपने पिछले टाइम में जीते हैं या तो हमारे आने वाले समय में जीते हैं, लेकिन हमारे जो सामने हमारा ये देखो यहाँ पे वर्तमान क्षण है, वर्तमान हमारा जो टाइम है वही सब कुछ है। ये बताने की कोशिश यहाँ पर लेखक करता है। जीना किसे कहते हैं, यानी कि जीना किसे कहा जाता है, ये मुझे उस दिन मालूम हुआ। झेन परंपरा की है बड़ी देन मिली है जापानियों को। जापानी इस परंपरा को जीते हैं, यानी वर्तमान को ही सब कुछ मानते हैं। यहाँ देखो वर्तमान जो क्षण है ना वही हमारा सब कुछ है। भविष्य में रहते हैं या तो हम पिछले समय में रहते हैं, लेकिन ये सही नहीं है। ये झेन की परंपरा जो है ये हमें किसकी देन है, जापानियों की देन है। ये हमारा है पाठ गिन्नी का सोना और झेन की देन। तो यहाँ पर आप प्रश्न देखो, शुद्ध सोना और ये अलग क्यों होते हैं, गिन्नी का सोना अलग होते हैं, मैंने बताया। प्रैक्टिकल आइडियोलॉजिस्ट किसे कहते हैं, पाठ के संदर्भ में शुद्ध आदर्श क्या हैं और स्पीड की बात क्यों की है यहाँ पर। ये सारे प्रश्नों के उत्तर आपको इस पाठ में मिल चुके हैं। फिर भी आपको कोई प्रश्न अगर लिखने में या समझने में प्रॉब्लम आ रही है तो मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर कमेंट करके बता सकते हो।
जब भी मुझे नेक्स्ट वीडियो में इस पाठ के बारे में मैं चर्चा करूंगी, आपके ही क्लास के किसी पाठ की हम चर्चा करेंगे तो वहाँ पर इस प्रश्न को ज़रूर सॉल्व करेंगे। Thank you for watching. और हाँ, आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा है तो ज़रूर सब्सक्राइब कर लेना, साथ में वहाँ पे बेल बटन आपको दिखाई देता है ना, वो भी प्रेस करना, ताकि आपको सभी जो वीडियोज़ हैं उनके नोटिफिकेशंस मिलते रहें और इसी तरह से आप अपनी पढ़ाई को करते रहें। Thank you for watching.